तीन तलाग पर सच हुई भाविश्वानी 99 वोटों के साथ पास हुआ बिल पीडित मुसलिम महिलाओ को मिली आजादी इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ रही है जिसकी भाविश्वानी सन बेतरा जी कैशी धाम से पहले ही कर चुके है लोगसभा के बाद राजसभा में अटका तीन तलाग का बिल आखिकार पास हो गया है जिस बिल को लेकर मोधी सरकार ने बड़ी महनत की थी तमाम पार्टियों को अपने साथ लाने की कोशिश की थी आखिरकार उस काम में मोधी सरकार सफल हुई है और इस बिल को लेकर अगर मैं आपको बताऊं तो पीडिपी से लेकर टी आरेस हो गई और जेडियू हो गई आई डीम के हो गई और तमाम कुछ पार्टियों को अपने साथ लाने में विफल रही अब जो कि सन्बेतरा जी की एक और भविश्वानी सर्च हो गई है तीन तलाग को लेकर कैजित हाम से सन्बेतरा जी ने कहता कि तीन तलाग बिल लोकसभा के सासा राजी सभा से भी सफलता पूरवक पास हो जाएगा ऐसे में तीन दलाग का जो बिल है उस सफल मतब इस जीत के बाद खास का 2024 पे क्या असर पड़ेगा अब आगे क्या होने वाला है आईए एक बाद दुबारा सन्बेतरा जी से जान लेते हैं सर सबसे पैस आपकी भविश्यवानी एक और सच बड़ी भवश्यवानी आपके जर्म दिन के मौके पस सच साबित हुए बताई क्या कहेंगे आप बहुत खुशी की बाता देखिए मेरी भविश्यवानी का सत्य से दोना और देश की हित के लिए जो मानी मोदी जी ने निर्णे लिया था वो राजे सबा से पारित होना एक बहुत बड़ी खुशकबरी है पूरे देश के लिए खुशकबरी है क्योंकि यहां से जो है देश का जो बडलावा वो शुरू हो चुका है क्योंकि एक वर्ग जो है जिसको मुस्लिम वर्ग जिसको तुस्टी करन के तहट एक कोने में रखा हुआ था कोने में कैसे रखा हुआ था सिर्फ उनके जो आका मौलाना है उनके त्रीव उनको कंट्रोल किया जा रहता है और जिसके लिए ये पास्ट की सरकारें इस बारे में सोच भी नहीं सकी जिस चीज के बारे में मानी मोदी जी ने सोचा बहुत बड़ी बात है हमारी जो बहने हैं माता हैं मुसलिम वो तीन तलाग के दंश को किस तरीके से सहती थी वो तो अब आस्ता आस्ता सामने आएगा लेकिन इसका जो इफेक्ट है ये बहुत ही दूरगामी है कारण ये है कि वो जो तुस्टी करेंट की नीती के तहट जो आपकी जो कॉंग्रेस हुई या रिजनल पार्टी हैं जो है मुसलिम वोट्स को जो यूज करती थी वो अब जो है नहीं यूज कर पाएंगी क्योंकि तीन तलाग का बिल पास होते ही मुसलिम महिलाओं को बाहर निकलने का एक मुका मिलेगा आज तीन तलाग पास हुआ है कल वो बुर्का हटा देंगी और सो वो जो है जब आप कदेश के साथ कदम मिलाके जैसे बाकी महिलाएं जो है चल रही है इस टाम आप देखिए का महिलाओं का महिला कहां नहीं पहुची लेकिन अगर आपने अपनी महिला को अगर बुर्के के अंदर ढख दिया तो वो क्या कर पाएगी तो तीन तलाग एक शुरुआद है मुसलिम महिलाओं के लिए और वो जब इस से बाहर आएंगी और बुर्के से जब वो बाहर आएंगी तो उनको पता लगेगा कि ये जो निर्ने हुआ वो उनके लिए कितना अच्छा और कितना दूरगामी है उनके फ्यूचर को कहां लेके जाएगा देश को कहां लेके जाएगा तो इसका इफेक्ट जो अगर आप 2024 के इलेक्शन को छोड़िएगा अभी जो 4-5 स्टेट के इलेक्शन है उसमें आपको देखने को मिलेगा सर इस पक्ष में जो कि इस बिल को राजसभा में हमारे देश के कानून मंतरी रविशंकर प्रसाद ने पेश किया और इस बिल के पक्ष में 99 वोट पड़े और अब जो कि बिल पास हो गया जिसके चलते देश की जितने भी मुसली महिला है खास कर जो 3 तलाक से पेडित हैं उनमें खुशी की एक लहर है लेकिन अब जो कि कॉंग्रेस कॉंग्रेस समा विपक्ष पार्टियों को इस बिल के विरोध में अपने साथ लाने میں विफल रही तो ऐसे मैं आब क्या समझे कि बाकि विपक्ष पार्टियों कब क्या हुआ साँ देखी जो लोगों ने वाकोर्ट की है वो इस बिल के पक्ष में ही है क्योंकि राजनीती में बड़ी दूर की सोच के आदमी चलता है कल जब हम अलग से इलेक्शन लड़ने के लिए आएंगे तो कोई हम को ये ना कहे कि आप ने तीन तालाक मुलाना लोगों को उनकी नाराजगी से बचने के लिए कि भाई आपने तीन तालाक के बिल को पास करवाया था तो वो लोग कहेंगे कि हम तो थे ही नहीं उसमें इंडिरेक्ली तो आपने उसको पास ही करवाया अगर उन्होंने वकवट किया तो इस पर बाचित करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया मैं अपने दर्शकों को बता दू कि जो कि तीन तालाक बिल आज राजसभा में पेश हुआ और पास हो गया लेकिन इस इस बिल के पास होने की जो भवश्वानी थी सन बेतरा जी हमारे साथ हमारे चैनल पे बैट कर कैची धाम से नहोंने पहले ही कर दी थी जो कि आज यानि कि इनके जन्म दिन के मौके पर सच साबित हुई है अब जोगी सन्बेतरा ने कहा है कि इस बिल के पास होने के बाद 2024 में इसका बड़ा इफेक्ट देखने को मिलेगा खास कर जिसका फाइदा मोधी सरकार को होने वाला है और विस्ता पूरवक उस पे हम अपने अगले एपिसोड पे बात करेंगे तब तक ले मुझे यानिकी कविता को दीजे इजाज़त और धनग्यान की साथ आप हमेशा जुड़े रहे और हमारे आगे के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूल कि कुरान में क्या है और इसलाम में क्या है और मैं अपनी बात सर यहीं से शुरू करना चाहता हूं सर अमिर अली प्रेजी कांशल के जज़ थे सर बाद में बिंगोल हाई कोड कलकटा हाई कोड के जज़ रहे सर उन्धने किताब लिखी है कमेंटरी ओन मुहंडन लो यह कब अधर विखी है कि अधर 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 इसलाम में बात सर नहीं सर मैं सिर्फ चार लाइं पढ़नी कि ज़ाँ चाहूंगा तलाके बिदद पर अमिर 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 अधर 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 नहीं सर मैं बस पांच नहीं और सर मैं इसका कॉं सा संसकरन 2005 5th reprint edition as a matter of fact the capricious and irregular exercise of the power of अधर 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 पहले इसको इतनी सक्ती पाबंदी लगाई कि उनके जिस बंदे ने ऐसा किया उसको कहा अपनी पक्नी को वापिस लो तो 2019 में हम 6 घंटे से बहस कर रहे हैं कि यह होना चाहिए नहीं होना चाहिए सही का एक दो लोगों ने हमने इसका समर्थन नहीं किया लेकिन क्या बोल रहे है तीन तलाग गलत है लेकिन बट यह बट क्या है तो मतलब तीन तलाग को नाम के लिए गलत कह दो बाकी जो होता है चलने रहने दो तो इस से हमारा डिफरेंश है सर जब भी हम सुसाइटी की बात करते हैं सुसाइटी इवॉल्व करते है और आज जब मैं इस विशे को बोल रहा हूँ तो गुल्णमनेवी अजाद साहब अपनी पार्टी के बहुती वरिश नेता है मैं उनके बड़ इज़त करता हूँ और वो कॉंग्रेस पार्टी के उन नेताओं में है जो सुख और दुख में कॉंग्रेस के साथ रहते हैं इसलिए मैं उनके और इज़त करता हूँ और वो ऐसे नेता हैं जो कॉंग्रेस पार्टी का इतिहास में जानते हैं और 58 साल कॉंग्रेस पाड़ी ने राज किया तो क्या क्या किया ये भी समझते हैं लेकिन आज जब उनकी तक्रीर में सुन रहा था तो मुझे इस बात का बड़ा अजीब आश्यर हुआ जो अच्छे काम उन्होंने किया वो भी भूल गए सर सारदा एक सती की बात बहुत लोगोंने किय सैं शार्दा एक 1959 हमने खतम किया बाल जिवास हैं तो क्या आख़ड़ी छो दें तकर किब हिंदू मैरेज़ एक 1955 बना सर तो इसेंश्यल अप दे हिंदू मैरेज मैं ये लगछा कि पतिक उमर 21 साल होनी चाहिए पतिक उमर 18 साल ह करेगा तो सेक्शन 18 में कहा उसको दो साल की सजा होगी यह तो आपके सरकार ने किया गुलाम ने भी अजाद साथ और उससे तो यह नहीं कहा कि यह हम सजा देंगे तो वह वाहिक जिवन गर्बला जाएगा और क्या कहा सर इफ और यह वाइफ और हस्बंट और यह रुके सर फोर नाइटी फोर में साथ साथ की सजा भी होगी तो जो बार मरा आज कह रहे हैं लोग कि सुप्रीम कोट ने वाइड कर दिया